नमस्कार। Rajasthan का मॉपअप, स्ट्रे मॉपअप के लिए नोटिफिकेशन आ गया है और एक कारण है कि मैं स्पेशली इसको आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ। उसके पीछे एक एक, एक वजह है और वो वजह यही है कि देखिए, जो मोस्टली मेरे दर्शक भी हैं, या हम इस तरह समझाएं कि हम नॉर्थ इंडिया की बात करें तो गिन के एग्जैक्टली पाँच छः स्टेट्स हैं। पंजाब, जम्मू कश्मीर को फ़िलहाल छोड़ देते हैं, जबकि वो भी इस बार ऑल इंडिया कोटा में आ चुका था क्योंकि वहाँ पर एक ही प्राइवेट कॉलेज है। हिमाचल, पंजाब दो, हरियाणा तीन, उत्तराखंड चार, उत्तर प्रदेश पाँच और Rajasthan छः। ये छः एक प्राइवेट एक स्टेट्स हो गए अगर मैं नॉर्थ तक में गिनूँ इनको। मध्य प्रदेश भी आ जाता है, फिर छत्तीसगढ़ तो हम जानते हैं कुछ कॉलेज हैं, और फिर उधर से हम बिहार बंगाल में पहुंच जाते हैं। और अक्सर जो दिल्ली, हरियाणा, इवन जो उत्तर प्रदेश के भी रहने वाले हैं, जो ईस्ट उत्तर प्रदेश के भी रहने वाले होंगे, वो भी शायद बिहार में जाना पसंद नहीं करते। और तो पूरे नॉर्थ इंडिया के लिए यही स्टेट्स है। गुजरात क्लोज स्टेट है, मध्य प्रदेश पहले दो राउंड में क्लोज स्टेट था, और जैसा कि हम जानते हैं मध्य प्रदेश में जो मेधावी छात्र योजना है, जिसके अंतर्गत प्राइवेट कॉलेज की फीस भी फ्री हो जाती है जो बच्चे एलिजिबल हैं, और मध्य प्रदेश के नाइन्टी परसेंट बच्चे एलिजिबल होते हैं, तो अक्सर उसमें सीटें बचती नहीं है अदर देन जो एनआरआई का झोल होता है कम मार्क्स वाले बच्चों के लिए। और उसके बाद फिर हमें पता है साउथ इंडिया स्टार्ट हो जाता है, पांचों स्टेट, जो पांचों के पांचों ही ओपन स्टेट हैं for all practical purpose. But और हम लोग जाते भी थे साउथ में अगर हमको सीट नॉर्थ में नहीं मिलती, बट इस बार चीज़ें काफ़ी डिफरेंट है और मैं अपने वीडियोस में लगातार बोल रहा हूँ। यूपी का जैसे ही राउंड वन का रिजल्ट आया था और हमारे ही क्लाइंट्स को जब एक सौ चालीस नंबर पे भी सीट मिल गई थी, तो मैं समझ गया कि इस बार मामला बहुत टाइट है, मतलब टाइट है मतलब सीट्स अवेलेबल हैं। जी हाँ, इस बार तो शायद ना ज़्यादा जंग अब इस बात पे है कि आप कौन सी क्वालिटी की सीट लेते हैं और कितने बजट की लेते हैं। जी हाँ, जो मैं, मैं खासकर कम नंबर वालों के लिए कह रहा हूँ, वरना लास्ट ईयर तो ये था ना डेस्परेशन है, दो सौ नंबर वाला भी कहता सर कुछ भी दिला दो। इस बार जहाँ तक मेरी समझ कह रही है दो सौ तीस, दो सौ चालीस नंबर वालों को तो रेप्यूटेड कॉलेजेस मिल जाएंगे। अगर मैं इन्हीं स्टेट्स की बात करूँ, मिल ही चुकी है उत्तर प्रदेश में और उत्तराखंड में, जैसा हम जानते ही हैं गुरु राम राय की कट ऑफ काफ़ी नीचे आ गई, पंजाब में तो भी देखते हैं। तो इस बार <clears throat> आपको कम नंबरों पे अच्छे कॉलेज मिल रहे हैं कम बजट के। और मैं हमेशा कहता ही हूँ, जो मेरा वीडियो सुनते हैं, कि हमारी काउंसलिंग का पर्पज़ ये होता है कि कम बजट में आपको अच्छी क्वालिटी का कॉलेज मिले, राइट। सिर्फ सीट दिलाना तो बहुत आसान होता है। और शायद मैंने आपको एग्जाम्पल भी दिया था पिछले राउंड में कि भाई हमारे पास एक क्लाइंट है टू नाइन्टीज़ की रेंज में, मैं एग्जैक्ट नंबर नहीं बताऊंगा, और एक डिसाइड किया था हमने स्टार्टिंग में कि Mullana is choice one, S G T is choice two and Dehradun के जो पहले दो कॉलेज हैं that is the top four choices. और अभी तक उनका एक भी डिपॉजिट ख़राब नहीं हुआ है और अब मॉपअप में उनको मुलाना पक्का मिल जाएगा। तो यही मैं बार बार अपने क्लाइंट्स को कहता हूँ कि काउंसलिंग हमेशा डे वन पे फाइनल नहीं होती। हरियाणा गवर्नमेंट ने इस बार बीच बीच में रूल बदल दिए, बॉन्ड को लेके सख्ती कर दी, अब दोबारा कर रहे हैं कि चलो चालीस सात को उन्होंने तीस पाँच कर दिया, आपने सुना ही होगा। और काफ़ी बच्चे शायद ऐसे जिन्होंने पीजीएमएस रोहतक या कल्पना चावला छोड़ दिया चालीस सात के चक्कर में, अब वो तीस पाँच में एक्चुअली वापस लेना चाह रहे हैं, जो मेरे पास फ़ोन आ रहे हैं, क्योंकि उन्होंने हरियाणा स्टेट के बाहर में ले लिया ऑल इंडिया कोटा में। So these things keeps on changing और इसलिए काउंसलिंग की कोई भी स्ट्रेटजी डे वन पे फाइनल मैं अक्सर नहीं करता। तो अब क्या पोजीशन है, मॉपअप चल रहा है एमसीसी का, नॉर्थ के हिमाचल का स्टार्ट हो गया रजिस्ट्रेशन कल से, सिमिलरली स्टार्ट हो गया राजस्थान का, और अभी पंजाब, उत्तराखंड और यूपी का आना है, करेक्ट, और हरियाणा का भी। दूसरी बात यह है जो मैं हमेशा समझाता हूँ, उत्तर प्रदेश में चूंकि राउंड वन में ही सिक्योरिटी डिपॉजिट लिया जाता है, उत्तर उत्तर प्रदेश में विड्रॉल के रूल बहुत सख्त है, बहुत पैसे कटते हैं, तो मैं आपको अभी से बता सकता हूँ जब सीट मैट्रिक्स आने हैं ना। और दूसरा देखिए, राउंड थ्री में ना सबसे ज़्यादा सीट्स आती हैं अगर कहीं पर एनआरआई सीट्स होती हैं, क्योंकि एनआरआई सीट्स तो एनआरआई के बच्चों को मिलती है ना पहले दो राउंड में, राउंड थ्री में आके वो कन्वर्ट होती हैं। तो नॉर्थ की हम बात करें तो पंजाब में एनआरआई सीट्स हैं, बट पंजाब में ना एनआरआई बच्चे बहुत सारे आ जाते हैं ऑनेस्टली स्पीकिंग, तो पंजाब में तो वो लोग ले ही लेते हैं। तो जब पंजाब का नोटिफिकेशन आएगा, I don't think बहुत ज़्यादा मॉपअप की सीट्स होंगी। हिमाचल में क्योंकि सोलन वाले के पास तेईस एनआरआई सीटें हैं और तेईस की तेईस खाली पड़ी हैं, तो वो सीटें अब आएंगी राउंड थ्री में या राउंड फोर में, वो हिमाचल को लेकर थोड़ी कन्फ्यूजन चल रही है। उत्तराखंड यूपी में एनआरआई सीटें है ही नहीं, तो वहाँ मॉपअप में आप मान के चलिए पूरे यूपी और पूरे उत्तराखंड में दस पंद्रह सीटें आ जाए तो बड़ी बात है। हरियाणा में हर प्राइवेट कॉलेज में एनआरआई सीटें हैं पंद्रह परसेंट, तो सौ के करीब सीटें खुलती है जिसे कहना चाहिए मॉपअप राउंड में मिनिमम। तो हरियाणा में काफ़ी चांस रहता है कि आपको एसजीटी या आदेश जैसे टॉप कॉलेज मिल सकते हैं कम मार्क्स पे भी। राजस्थान में देखिए कोई एनआरआई सीट नहीं होती, लेकिन एनआरआई में जो प्राइवेट मैनेजमेंट सीट है ना, उसी की फीस बहुत ज़्यादा है। और एक अनऑफिशियल हम अगर सीट मैट्रिक्स देखें जो मॉपअप राउंड में अवेलेबल होने वाला है राजस्थान में, तो आप देखेंगे एक सौ अड़तीस जमा एक सौ तिहत्तर पिचहत्तर, तीन सौ प्राइवेट कॉलेज की सीटें, सॉरी ये तो डेंटल कॉलेज हो गया, डेंटल से हमें मतलब नहीं है, अगर हम जिसे बोलते हैं ना प्राइवेट सीटें देखें तो ये जो मैनेजमेंट सीटें हैं पाँच, नौ, चार, ये सब काफ़ी हमें दिख रही हैं, राइट। तो ये सारी पचास के पचास मोटा मोटी तो प्राइवेट में ही है, जो कि मैनेजमेंट सीट है। और सिमिलरली ये जो सीटें हैं ना, ये भी प्राइवेट ही हैं, एक सौ अड़तीस। सो दो सौ सीटें अभी राजस्थान में भी अवेलेबल हैं कम से कम। देखिए बाकी तो ये कैटेगरी वाइज है, और अगर आप सारा देखेंगे तो जैसे अब एम जी एम सी जयपुर हम सभी जानते हैं, सुपर हिट कॉलेज है, लेकिन लेकिन अगर मैं निम्स जयपुर की बात करूं तो इस समय छत्तीस सीटें खाली हैं कम फीस वाली। तो अब ये भी समझिए कि राजस्थान में जर्नल और मैनेजमेंट में क्या फ़र्क होता है, तो आपको फीस दिखा देता हूँ। तो लेट से कोई भी आप प्राइवेट कॉलेज पकड़ लीजिए अमेरिकन, तो जर्नल कॉलेज की फीस होती है पंद्रह लाख पर ईयर और मैनेजमेंट भी <laughs> सीधा हो जाती है अट्ठाईस लाख। फ़र्क अब ये है, ये अक्सर ये पंद्रह लाख वाले राजस्थान के बच्चे ले ले, ले लेते हैं, क्योंकि पहले दो राउंड तक राजस्थान के बच्चों को प्रेफरेंस दी जाती थी सिर्फ, और उसके बाद भी इनका यही चलता है कि first preference would always be for Rajasthani kid and then the non Rajasthani person, जो इनका राउंड टू तक का रूल था। लेकिन Mopup में वो रूल बदल जाएगा, राइट। तो सीट्स काफ़ी हैं। अब ना पॉइंट ये है कि इस बार सीट मिल जाएगी पक्का, मैं बार बार कह रहा हूँ, लेकिन क्या आपको इतनी महंगी सीट लेनी है, और क्या आपको अमेरिकन में या अनंता में लेना है, पैसिफिक में लेना है? क्या हम जयपुर के आसपास ये जो जे एन यू इंस्टीट्यूट अवेलेबल है अभी तक, जिसके अंदर भी अट्ठाईस सीटें, देखिए महात्मा गांधी को तो कहीं सीट नहीं मिलेगी आपको, ये तो आप मान के चलिए जयपुर का बेस्ट प्राइवेट नहीं है, ये तो शायद नॉर्थ के टॉप टेन मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल्स में आता है, प्राइवेट एंड सरकारी मिला के। जो महात्मा गांधी जयपुर है, मैंने खुद देखा हुआ है, बहुत ही शानदार कॉलेज और हॉस्पिटल है। निम्स जयपुर और जे एन यू जयपुर जयपुर में पढ़ते हैं, जैसा हम सभी जानते हैं, बाकी सभी उदयपुर में पढ़ते हैं, चाहे वो अमेरिकन हो, अनंता हो, गीतांजलि हो और पैसिफिक के दोनों इंस्टीट्यूट हो, और एस एस तांतिया फिर श्री गंगानगर में। कहने का मतलब मेरा ये है, सीट्स काफ़ी हैं, हरियाणा, यूपी, उत्तराखंड अभी आएगा। अब इंपॉर्टेंट बात जिसके लिए वीडियो बनाना शुरू किया था, I am so sorry अगर ये लंबा हो गया, राजस्थान में क्या होता है। देखिए राजस्थान में इस समय रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है, तो जो लोग भी एमसीसी वाले हैं, जो एमसीसी में वेट कर रहे हैं, मैंने सबको समझाया कि अभी आप ना टू थाउजेंड रुपीज़ दे दीजिए। वैसे देखिए समय हमारे पास है दस तारीख तक का, तो वेट भी कर सकते हो, लेकिन पार्ट वन पार्ट टू भरिए, टू थाउजेंड रुपीज़ दीजिए, लेकिन वन लाख रुपीज़ अभी मत दीजिए, राइट। राजस्थान ना बड़ा अजीब है, वो देखिए क्या कहता है, तो रजिस्ट्रेशन इनकी जो फीस दे दी आपने, जो लास्ट फीस है ना, upon to the point of allotment up to, तो ये ये भी अलाउ करते हैं कि अगर आपका जिस दिन आपकी काउंसलिंग होगी जो कि तेरह चौदह को है, तो प्रैक्टिकली हम बारह तारीख को भी दे सकते हैं पैसा, राइट। तो आप अपने एक लाख रुपए फंसाइए मत राजस्थान में अभी, आप दो हज़ार का बेसिक रजिस्ट्रेशन कर लीजिए जो भी अभी खाली बैठा है, और वेट करिए, तब तक हरियाणा का रिजल्ट आ जाएगा, यूपी का, जो भी आपकी फर्स्ट चॉइस है, हिमाचल का, और फिर आप राजस्थान के Mopup में जा सकते हैं। तो राजस्थान का Mopup तो मुझे लग रहा है इतना लेट होगा तेरह चौदह को कि तब तक बिल्कुल लास्ट के बच्चे बचेंगे जो शायद you know वही बिल्कुल मार्जिन वाले एक सौ अट्ठारह एक सौ उन्नीस वाले अगर बचेंगे तो तो सबके लिए सीट अवेलेबल है इस बार राजस्थान में। मैं ये आपको विश्वास से कह सकता हूँ। इस बार तो बस जंग ये है कि क्या हमें निम्स मिलता है, जेएनयू मिलता है, महात्मा गांधी मेडिकल कॉलेज तो नहीं मिल रहा। अब राजस्थान में एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ मैं आपको बताता हूँ, जनरली आपको पता होना चाहिए, क्योंकि ऑफलाइन रहता है ये राउंड, और ये ना ये एक्चुअली ऑनलाइन और ऑफलाइन का फ़र्क हो जाता है। फ़र्क क्या होता है, ऑनलाइन में तो आपने सब कुछ ऑनलाइन कर दिया, आपने लेट से आपके चॉइसेस दो ही थी, पर आपको आपको नहीं पता कि आपको बाद में मिले ना मिले, आप खाली ना रह जाओ, राइट। जैसे राउंड टू हरियाणा में बहुत हुआ, मेरे पास फ़ोन आया कि झज्जर मिल गया है या एनसी मिल गया, और अब दे आर डाउटिंग कि हम ज्वाइन करें या ना करें। राजस्थान में ऑफलाइन में क्या फ़ायदा होता है कि ये चॉइस फिलिंग तो पहले होती नहीं है, आपने एक लाख रुपए दे दिए डिपॉजिट के, आप Mopup में जाते हो, आपको ना जब आपका नंबर आता है आपको बुलाया जाता है और आपसे कहा जाता है कि ये सीट्स अवेलेबल है। उस समय भी अगर आपको वो सीट नहीं चाहिए तो प्रैक्टिकली स्पीकिंग स्पीकिंग आपको माना जाएगा नॉन रिपोर्टेड, और नॉन रिपोर्टेड में आपके वो एक लाख रुपए खराब नहीं होते हैं, वो आपको फिर समय अनुसार वापस मिल जाते हैं। तो ये ऑफलाइन राउंड का फ़ायदा है, जो मैं कहूँगा कि नॉर्थ इंडिया में Mopup की मैं बात करूँ तो सिर्फ और सिर्फ राजस्थान कर रहा है। तो अपने पास बहुत समय है, राजस्थान को बैकअप लेके चलिए, मेरी ये सलाह है। और तभी मैंने सारे नॉर्थ इंडियंस को भी बोला कि डीम्ड में आपको अच्छे कॉलेज भरिए, तमिलनाडु पौंडीचेरी के कॉलेज भरने की ज़रूरत नहीं है। अमृता कोचिंग की तो खैर बात अलग है, लेकिन कर्नाटका में भी सारे मत भरिए, महाराष्ट्र में भी सारे मत भरिए, जो आपके बजट में आते हैं वो भरिए। मुलाना तो शायद श्योरली भरता है, और बजट के अनुसार चलिए, क्योंकि इस बार मैं विश्वास से कह सकता हूँ कि एज ए बैकअप हमारे लिए राजस्थान की सीटें खड़ी रहेंगी लास्ट दिन। तो आपको कोई झोल करने की ज़रूरत नहीं है, कोई एनआरआई के पेपर बनवाने की ज़रूरत नहीं है मध्य प्रदेश की सीटों के लिए। आप अपने बजट के हिसाब से देखिए, कभी कभार होता है कि नंबर कम है और बजट भी कम है, तो इस बार सुनहरा मौका है उन बच्चों के लिए, शायद आपको हरियाणा में भाई पचहत्तर के बजट में सीटें मिल जाए, राइट। तो आपके पास वो ऑप्शन है, पहले वो सारे ऑप्शन देख लीजिए, उसके बाद तो मैंने कहा ना कि मरता क्या ना करता, लास्ट के बच्चे के लिए राजस्थान इस बार अवेलेबल है, आपको साउथ में जाने की ज़रूरत नहीं है, ये मेरा दावा है।
कोई भी ऐसा बच्चा हो, मतलब मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ कि 117 अगर जनरल कैटेगरी कट ऑफ थी, 118 नंबर वाले को भी राजस्थान मिल जाएगा, वही एक पाँच एक दस के पैकेज में मिल जाएगा। तो फिर हम तमिलनाडु पौंडीचेरी में जाके लैंग्वेज फूड प्रॉब्लम के साथ क्यों अपने बच्चों को साढ़े पाँच साल के लिए भेजें? ओके, तो ये मेरा दावा है। इसको देखकर इस बार बहुत सीटें अवेलेबल हैं और मैंने पहले भी वीडियोस में बोला था, आई थिंक अगले साल शायद ऐसा नहीं होगा। ये इकोनॉमी जो इस समय चल रही है उसी का नतीजा है, जो लोगों की ज़मीनें नहीं बिक रही हैं, जिनको बेच के अक्सर लोग बच्चों को प्राइवेट कॉलेज में पढ़ाते थे, जो रूरल एरिया से बिलोंग करते हैं, तो वो सारी मार्केट इस बार थोड़ी डाउन हो गई है। प्रॉपर्टी का रेट दोबारा से उड़ जाए, प्रॉपर्टी में सौदे होने लग जाएंगे, सो दोबारा से वो चीज़ बिक जाएगी। आप हमसे काउंसलिंग सलाह लेना चाहते हैं, हमारे पैकेज लेना चाहते हैं, हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, मैं हमेशा कहता हूं कि पहला मुझसे बात कीजिए, एक मिनिमम अमाउंट देखे, जो ढाई हज़ार भी होता है, पाँच हज़ार भी होता है, nine six four three three six two three two zero call करके वो समय फिक्स कीजिए और फिर आपके काम में कितनी ज़रूरत, कितनी मेहनत होने वाली है, उसके हिसाब से मैं आपको अपनी फ़ीस बताता हूँ। ठीक है, आपका दिन शुभ हो। नमस्कार, बाय बाय।